इंडियन प्रीमियर लीग की शुरुआत में अब बस चंद दिन बचे हैं और IPL पर मुसिबतों का सिलसिला नहीं टल रहा है दरसल इस दफ़ा हेदराबाद से IPL के लिए बुरी ख़बर आई है हेदराबाद किरकेट असोशियेशन ने फंड की कमी का हवाला देते हुए ग्राउंड और मेंटेनेंट स्टाफ को दो महीने से सेलरी नहीं दिये इसी के चलते ग्राउंड स्टाफ हर्ताल पर चले गए हैं जिनमें ग्राउंड्समैन के अलावा 120 करमचारी शामिल है जरसल रिपोर्ट्स की माने तो अगर यह मामला जल्ली नहीं सुलस्ता है और हेदराबाद किरकेट असोशेशन एक हफते के अंदर अपने करमचारीों को सेलरी नहीं देते हैं तो SCA स्टेडियम में होने वाले Sunrisers हेदराबाद के सारे हूम मैचेस के अलावा फाइनल को भी रायपूर के SVNS क्रिकेट स्टेडियम में शिफ्ट किया जा सकता है हेदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में पाच अप्रेल 2017 को IPL के ओपनिंग मैच के साथ-साथ 21 माई 2017 को IPL का फाइनल भी शेडियूल्ड है जिस पर अब खत्रे के बादल मंडराने लगे हैं अगर हेदराबाद क्रिकेट स्टेडियम IPL की मेजबानी खो देता है और इस दफ़ा IPL का एक भी मैच हेदराबाद में नहीं होता है तो Sunrises हेदराबाद को नुक्सान होगा क्योंकि Sunrises को वह होम एडवांटेज और होम सपोर्ट राइपुर में नहीं मिलेगा जो उन्हें हेदराबाद में मिलेगा इससे पहले भी IPL 2010 में तेलंगाना मुमेंट्स की चलते हेदराबाद से IPL मैचेस को नागपुर और मुमबई में सिफ्ट किया गया था और उस समय भी हेदराबाद की परफॉर्मेंस पर काफी फरक पड़ा था हेदराबाद से इंडियन प्रीमियल लीक के आउट हो जाने के बाद संद्राइजस हेदराबाद को इससे किस तरह के फरक पड़ेंगे नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और क्रिकेट और आइपल से जोड़ी लेटेस्ट अबडेट्स और विडियो के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें